हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे। आज शुरू करने जा रहे हैं NCERT Class 6 का चैप्टर 2 भोजन के घटक। आपसे रिक्वेस्ट है ये वीडियो अंत तक जरूर देखें। अगर अच्छा लगे तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक भोजन के घटक। इसके पहले हम चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट कर चुके हैं। अगर वो वीडियो आपने न देखा हो तो पहले उस चैप्टर को देख लें, उस वीडियो को देख लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक भोजन के घटक। तो भोजन के घटक में क्या है? पहला खाद्य पदार्थ। तो खाद्य पदार्थ क्या है? तो प्रत्येक व्यंजन, कोई भी व्यंजन हो वो एक या एक से अधिक प्रकार की कच्ची सामग्री से बना होता है, जो हमें किससे, तो जो हमें पादपों से या जंतुओं से प्राप्त होता है। तो प्रत्येक व्यंजन एक या एक से अधिक प्रकार की कच्ची सामग्री से बना होता है और जो हमें किससे प्राप्त होता है? जो हमें पादपों या पादपों से संबंधित उत्पाद, जानवरों या जानवरों से संबंधित उत्पादों से मिलता है। तो प्रत्येक खाद्य पदार्थ किसे कहा? खाद्य पदार्थ उनको कहते हैं जो खाद्य पदार्थ क्या है? तो प्रत्येक व्यंजन एक या एक से अधिक प्रकार की कच्ची सामग्री से मिला। और ये कच्ची सामग्रियाँ किससे प्राप्त हुई? पादपों से या जंतुओं से प्राप्त होती हैं। तो पोषक क्या कहलाते हैं? तो पोषक क्या कहते हैं, क्या होते हैं? तो वे तत्व, वे तत्व जो हमें वृद्धि और कार्य करने के लिए ऊर्जा देते हैं, वे सारे पोषक कहलाते हैं। तो पोषक क्या हैं? तो पोषक उनको कहते हैं जो हमें वृद्धि और कार्य करने के लिए ऊर्जा देते हैं, वे सारे तत्व पोषक तत्व कहलाते हैं। पोषक तत्व क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण आदि ये सारे पोषक तत्व हैं। तो खाद्य पदार्थ क्या है? तो खाद्य पदार्थ वे हुए जो प्रत्येक व्यंजन एक या एक से अधिक प्रकार की कच्ची सामग्रियों से मिला बनकर बनता है, वो सारे खाद्य पदार्थ होते हैं और जो हमें जानवरों या पादपों से प्राप्त होते हैं। पोषक क्या है? जो वे तत्व जो हमें वृद्धि और कार्य करने के लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं, वे सारे पोषक तत्व कहलाते हैं। कार्बोहाइड्रेट क्या है? कार्बोहाइड्रेट हमारे भोजन में पाए जाने वाले मुख्य कार्बोहाइड्रेट मंड और शर्करा के रूप में होते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट हमारे भोजन में जो पाया जाने वाला कार्बोहाइड्रेट है, तो हमारे भोजन में पाए जाने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट कौन है? मंड तथा शर्करा के रूप में होते हैं। कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। कार्बोहाइड्रेट के स्रोत क्या हैं? चावल, गेहूं, आलू, शकरकंद, मक्का, पपीता आदि। तो कार्बोहाइड्रेट हमारे भोजन में पाए जाने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट क्या है? तो मंड तथा शर्करा के रूप में होते हैं। हमारे भोजन में पाया जाने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट मंड तथा शर्करा के रूप में होता है। कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से हमारे शरीर को क्या करते हैं? तो कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। कार्बोहाइड्रेट के स्रोत क्या है? तो चावल है, गेहूं है, आलू है, शकरकंद है, मक्का है, पपीता आदि है। प्रोटीन क्या होता है? तो बैंगनी रंग खाद्य पदार्थ में क्या बैंगनी रंग खाद्य पदार्थ में प्रोटीन की उपस्थिति को दर्शाता है। तो प्रोटीन क्या है? तो बैंगनी रंग जो खाद्य पदार्थों में जो बैंगनी रंग होता है, तो खाद्य पदार्थों में बैंगनी रंग क्या प्रोटीन की उपस्थिति को दर्शाता है। प्रोटीन की आवश्यकता से क्या होता है? तो प्रोटीन की आवश्यकता से शरीर की वृद्धि तथा शरीर को स्वस्थ रहने के लिए ज़रूरत होती है। तो प्रोटीन की आवश्यकता क्यों होती है? शरीर की वृद्धि के लिए और शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें प्रोटीन की आवश्यकता होती है। और प्रोटीन क्या? तो बैंगनी रंग जो होता है खाद्य पदार्थों में, तो खाद्य पदार्थों का बैंगनी रंग प्रोटीन की उपस्थिति को दर्शाता है कि इसमें अगर खाद्य किसी खाद्य पदार्थ में बैंगनी रंग है तो इसका मतलब उसके अंदर प्रोटीन है। तो ये किसकी? तो बैंगनी रंग खाद्य पदार्थों में प्रोटीन की उपस्थिति को दर्शाता है। और प्रोटीन प्रोटीन की आवश्यकता हमें किस लिए होती है? शरीर की वृद्धि के लिए और शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें प्रोटीन की आवश्यकता होती है। प्रोटीन के स्रोत क्या क्या हैं? तो पादप से चना, मटर, राजमा, मूंग, सोयाबीन, जंतु से मांस, अंडे, मछली, दूध, पनीर आदि। तो प्रोटीन के स्रोत पादप से चना, मटर, राजमा, मूंग, सोयाबीन, अंडे, मछली, दूध, पनीर आदि से हमें ये सारे क्या हैं? ये सारे प्रोटीन के स्रोत हैं। इनसे हमें प्रोटीन प्राप्त होती है। वसा क्या है? तो वसा कागज पर तेल का धब्बा खाद्य पदार्थ में वसा की उपस्थिति दर्शाता है। क्या? कागज पर तेल का धब्बा, कागज पर किस चीज़ का? तेल का धब्बा क्या है? तो इससे पता चलता है कि उस खाद्य पदार्थ में वसा की उपस्थिति है। तो कागज पर तेल का धब्बा खाद्य पदार्थ में हमें वसा की उपस्थिति को दर्शाता है। वसा से हमारे शरीर को क्या मिलती है? वसा से हमारे शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती है। वसा के स्रोत क्या क्या हैं? तो वसा के स्रोत हैं पादप से मूंगफली, तिल, गिरी, जंतु, तंतु, तेल, जंतु से अंडे, मछली, मांस, दूध, घी, मक्खन आदि। तो वसा के स्रोत क्या है? पादप से मूंगफली, तिल, गिर, तेल, जंतु से अंडे, क्या और जंतु से अंडे, मछली, मांस, दूध, घी, मक्खन आदि ये क्या है? वसा के स्रोत हैं। विटामिन क्या होती है? तो विटामिन कई प्रकार के होते हैं। क्या? विटामिन कई प्रकार के होते हैं जिनके अलग अलग नाम है। तो विटामिन क्या होती है? विटामिन कई तरीके की होती है जिसके अलग अलग नाम होते हैं। क्या क्या है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C. क्या? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin के नाम से जाना जाता है। विटामिनों के एक समूह को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। क्या? विटामिनों के समूह को क्या बोलते हैं? तो विटामिनों के समूह को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। तो विटामिनों के समूह को क्या बोला गया? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। हमारे शरीर में अल्प मात्रा में आवश्यकता होती है विटामिन को क्या? तो हमारे शरीर को हमारे शरीर को विटामिन अल्प मात्रा में आवश्यकता होती है। विटामिन ए क्या है? हमारी त्वचा हमारी त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखता है। विटामिन ए क्या करती है? हमारी आंखों को स्वस्थ रखती है और हमारी त्वचा को स्वस्थ रखती है। विटामिन सी क्या करती है? रोगों से लड़ने में हमारे शरीर की मदद करती है। तो विटामिन ए हमारे शरीर की हमारे शरीर की त्वचा और हमारे शरीर की आंखों को स्वस्थ रखती है। विटामिन सी रोगों से लड़ने के लिए हमारे शरीर की मदद करती है। विटामिन डी, विटामिन डी क्या? हमारी अस्थियां और दांतों के लिए कैल्शियम का उपयोग करने वाले हमारे शरीर की सहायता। विटामिन डी क्या करती है? तो विटामिन डी हमारे शरीर की जो हड्डियां हैं, हमारे शरीर की जो अस्थियां हैं और दांतों के लिए क्या कैल्शियम का कैल्शियम का उपयोग करने के लिए हमारे शरीर में शरीर की सहायता करती हैं। तो हमारी विटामिन डी क्या करती है? हमारी हड्डियों को मजबूत रखती है और दांतों के लिए जो कैल्शियम की ज़रूरी होती है वो हमें विटामिन डी से प्राप्त होती है। हमारा शरीर भी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति से विटामिन डी बनाता है। तो हमारा शरीर क्या करता है, तो मनुष्य का जो शरीर है, हमारा शरीर है, तो वो क्या सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति से क्या, जो सूर्य के प्रकाश में, सूर्य के प्रकाश से क्या, तो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति से विटामिन डी बनाता है। खनिज लवण क्या होते हैं? खनिज लवण तो हमारे शरीर के उचित विकास और अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रत्येक खनिज लवण की आवश्यकता होती है। तो हमारे शरीर के लिए क्या, तो खनिज लवण क्या है, तो हमारे शरीर के उचित विकास के लिए, हमारे शरीर के एक अच्छे विकास के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए और क्या होता है, तो खनिज लवण की आवश्यकता होती है। तो हमारे शरीर के उचित विकास के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए क्या, खनिज लवण की आवश्यकता हो। खनिज लवण के स्रोत क्या हैं, तो खनिज लवण के स्रोत हैं आयोडीन, अदरक, केकड़ा। खनिज लवण के स्रोत क्या हैं? आयोडीन, अदरक, केकड़ा। और खनिज लवण क्या जरूरी होते हैं, तो हमारे शरीर के उचित विकास के लिए और अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमें खनिज लवण की आवश्यकता होती है। फास्फोरस के स्रोत क्या है, तो फास्फोरस हमें कहाँ से मिलता है, तो दूध से मिलता है, केला से और गेहूँ से। फास्फोरस के स्रोत दूध, केला, गेहूँ। लोहे के स्रोत क्या है, तो लोहा का स्रोत है पालक, सेब, यकृत। लोहे का स्रोत क्या है, पालक, सेब, यकृत। कैल्शियम का स्रोत क्या है, दूध, अंडा आदि। तो कैल्शियम का स्रोत क्या हुआ, कैल्शियम का स्रोत है दूध है, अंडा है, ये सारे क्या हैं, कैल्शियम के स्रोत हैं। रुक्षांश, रुक्षांश क्या है, तो हमारे शरीर को आहारी रेशों और जल की भी आवश्यकता होती है। रुक्षांश क्या है, तो रुक्षांश होता है हमारे शरीर को आहारी रेशों और जल की भी आवश्यकता होती है। तो हमारे शरीर को किसकी किसकी आवश्यकता हुई, आहारी रेशों और जल की आवश्यकता होती है। आहारी रेशे रुक्षांश के नाम से जाने जाते हैं। तो रुक्षांश क्या है, हमारे शरीर को आहारी रेशों और जल की आवश्यकता होती है और आहारी रेशे क्या, रुक्षांश के नाम से जाने जाते हैं। रुक्षांश के मुख्य स्रोत क्या है, साबुत खाद्यान्न, दाल, आलू, ताजे फल और सब्जियां। तो रुक्षांश के स्रोत क्या हैं, साबुत खाद्यान्न, दाल, आलू, ताजे फल और सब्जियां, ये क्या है, रुक्षांश के स्रोत हैं। तो ये क्या करता है, ये बिना पचे भोजन को बाहर निकालने में हमारे शरीर की सहायता करता है। जो बिना पचा भोजन है, बिना पचे भोजन को क्या, ये हमारे शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। जल भोजन की उपस्थिति में क्या, जल क्या करता है, जल भोजन में उपस्थित पोषकों को अवशोषित करने में हमारे शरीर की सहायता करता है। तो रुक्षांश क्या करता है, बिना पचे भोजन को शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। जल क्या करता है, तो जो भोजन में जो भी हम खाना खा रहे हैं, तो जो भी हम भोजन कर रहे हैं, तो उस भोजन में उपस्थित जितने भी पोषक तत्व हैं, विटामिन है, प्रोटीन है, खनिज लवण है, उन सबको अवशोषित करने में हमारे शरीर की सहायता करता है। ये कुछ अपशिष्ट पदार्थ जैसे कि मूत्र और पसीने को शरीर से भी निकालने में मदद करता है। तो रुक्षांश क्या किया, बिना पचे भोजन को शरीर से बाहर निकालने में मदद किया। जल ने क्या किया, भोजन में उपस्थित जितने भी प्रोटीन, लवण, विटामिन, कैल्शियम जो भी हैं, तो वो हम वो हमारे उसको अवशोषित करने में हमारे शरीर की मदद करता है। और साथ में जो हमारे शरीर के कुछ अपशिष्ट पदार्थ हैं, मल, मूत्र, पसीना, उसको शरीर से बाहर निकालने में भी मदद करता है। आहार क्या है, समानता पूरे दिन जो कुछ भी हम खाते हैं उसे आहार कहते हैं। क्या, पूरे दिन में हम जो कुछ भी खाते हैं वो सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं, वो सारी चीज़ें उसे हम आहार कहते हैं।
संतुलित आहार क्या है? क्या संतुलित आहार हमारे शरीर की वृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए हमें आहार के रूप में क्या सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में होने चाहिए, जिससे हमारे शरीर की आवश्यकता है। तो संतुलित आहार क्या है? हमारे शरीर की वृद्धि के लिए, हमारे शरीर के स्वस्थ रहने के लिए, हमारे शरीर की सारी आवश्यकताओं के लिए क्या, शरीर की आवश्यकताओं को बनाए रखने के लिए क्या आहार की आवश्यकता होती है। और आहार कैसा होना चाहिए? जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में होने चाहिए, जिससे हमारे शरीर की आवश्यकता जो भी चीज़ की है वो सारी चीज़ें पूरी हो सकें। अगर प्रोटीन की, विटामिन की, कैल्शियम की जो भी चीज़ ज़रूरत है वो उससे उस भोजन से मिल सके। तो संतुलित आहार हमारे शरीर की वृद्धि के लिए और अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए क्या हमारे आहार ऐसे होना चाहिए जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में हो, जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं। दालें, मूंगफली, सोयाबीन, अंकुरित बीज। अंकुरित बीज में कौन है? मूंग और चना, केला, पालक, सत्तू, गुड़, फल और सब्जियां आदि, ये सारे क्या हैं? संतुलित आहार में आते हैं। अब क्या है? प्रोटीन। क्या? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, खनिज लवणों से को क्या बोलते हैं? पोषक तत्व। तो पोषक तत्व किसको बोलते हैं? जिसमें प्रोटीन हो, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, जिसमें वसा हो, जिसमें विटामिन, जिसमें खनिज लवण हो, उन सबको क्या पोषक तत्व कहते हैं। तो पोषक तत्व किसे कहते हैं? पोषक तत्व उनको कहते हैं जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन और खनिज लवणों को पोषक तत्व कहते हैं। तो पोषक तत्व क्या किए हुए? जिसमें प्रोटीन हो, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, जिसमें वसा हो, जिसमें विटामिन हो और खनिज लवण हो, वो सारे क्या हैं? तो वे सारे पोषक तत्व कहलाते हैं। विटामिन हमें रोगों से बचा, विटामिन क्या करते हैं? तो विटामिन हमें रोगों से बचाते हैं और हमारे शरीर की रक्षा करते हैं। तो विटामिन का क्या कार्य है? विटामिन का काम है कि शरीर के, शरीर को रोगों से लड़ने के लिए ऊर्जा प्रदान करना, उसमें क्षमता प्रदान करना। तो विटामिन क्या करती है? हमें रोगों से बचाती है और, और हमारे शरीर को रोगों से रक्षा करती है। तो प्रो-, पोषक तत्व क्या हुए? पोषक तत्व उनको कहते हैं जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन और खनिज लवणों को पोषक तत्व कहते हैं। विटामिन हमें रोगों से बचाती है और हमारे शरीर की रक्षा करती है। विटामिन हमारी आँख, अस्थियाँ, दांत, मसूड़ों को स्वस्थ रखने के लिए भी सहायता करती है। तो विटामिन क्या करती है? विटामिन हमारी आँख, अस्थियाँ, दांत और मसूड़ों को स्वस्थ रखने के लिए हमारे शरीर की सहायता करती है। वे तत्व जो हमें वृद्धि और कार्य करने के लिए ऊर्जा देते हैं वो क्या होते हैं? वे पोषक तत्व कहलाते हैं। तो वे तत्व जो हमें वृद्धि और कार्य करने के लिए ऊर्जा देते हैं वे क्या होते हैं? वे पोषक तत्व कहलाते हैं। तो पोषक तत्व क्या करते हैं? तो पोषक तत्व का क्या है कि हमारे शरीर की वृद्धि करना और हमारे शरीर को कार्य करने के लिए ऊर्जा प्रदान करना, वे सारे क्या हैं? वे सारे पोषक तत्व कहलाते हैं। प्रोटीन शरीर की वृद्धि में प्रोटीन क्या करती है? तो प्रोटीन शरीर में वृद्धि करने के लिए मदद करती है और घायल ऊतकों को मरम्मत का भी कार्य करती है। तो विटामिन हमारी आँख, अस्थियाँ, दांत, मसूड़ों को स्वस्थ रखने में सहायता करती है। और वे तत्व क्या, वे तत्व जो हमें ऊर्जा देते हैं, हमारे हमें वृद्धि और कार्य करने में ऊर्जा देते हैं, वे सारे क्या, वे सारे पोषक तत्व कहलाते हैं। तो पोषक तत्व किसे कहते हैं? जो हमें वृद्धि और कार्य करने के लिए ऊर्जा दें, वे सारे पोषक तत्व कहलाते हैं। प्रोटीन क्या करती है? प्रोटीन शरीर में वृद्धि करने में मदद करती है और घायल ऊतकों को मरम्मत का भी कार्य करती है। वसा और कार्बोहाइड्रेट हमें ऊर्जा देते हैं। वसा और कार्बोहाइड्रेट क्या करते हैं? तो ये हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। फल और सब्जियों के छिलकों में एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है जिसे रुक्षांश कहते हैं। फल और सब्जियों में क्या, जितने भी फल हैं और सब्जियों, तो फलों और सब्जियों के छिलकों में एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है जिसे क्या, जिसे रुक्षांश कहते हैं। तो फल और सब्जियों के छिलकों में क्या होता है? तो फल और सब्जियों के छिलकों में एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। जो एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है उसको हम क्या बोलते हैं? उसे हम रुक्षांश कहते हैं। संतुलित आहार क्या, संतुलित आहार हमें संतुलित मात्रा में ऊर्जा, ताकत और हमारे शरीर को वृद्धि देते हैं और हमें विभिन्न रोगों से बचाते हैं और हमारे शरीर को चुस्त और तंदुरुस्त रखते हैं। तो संतुलित आहार क्या करता है? संतुलित आहार हमें संतुलित मात्रा में ऊर्जा देता है, हमारे शरीर को संतुलित मात्रा में ताकत, हमारे शरीर को वृद्धि करने में मदद करता है, जिससे क्या होता है, हमारा शरीर विभिन्न रोगों से बचा रहता है और हमारे शरीर सुस्त और तंदुरुस्त बना रहता है। तो संतुलित आहार क्या किया, हमारे संतुलित मात्रा में ऊर्जा दिया, ताकत दिया और हमारे शरीर को वृद्धि करने में मदद किया, जिससे क्या हुआ, हमारा शरीर विभिन्न रोगों से बचा रहता है और हमारे शरीर को चुस्त और तंदुरुस्त बनाए रखता है। विटामिनों के एक समूह को क्या, विटामिनों के एक समूह को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्या है, विटामिनों का एक समूह है। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्या हुआ, तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स विटामिनों का समूह हुआ। वह आहार क्या, वह आहार जिसमें सभी आवश्यक पोषक तत्व, रुक्षांश और जल उचित मात्रा में, उसे हम संतुलित आहार कहते हैं। तो वह आहार, वह आहार जिसमें सभी पोषक तत्व और रुक्षांश और जल उचित मात्रा में हो, संतुलित आहार कहलाता है। तो ऐसा आहार जिसमें सभी आवश्यक तत्वों, रुक्षांश हो और जल की उचित मात्रा, वो क्या है, वह संतुलित आहार है। अब क्या है, वह आहार कच्ची सामग्रियों में, क्या, कच्ची सामग्रियों में हमारे शरीर के लिए कुछ आवश्यक घटक होते हैं।
इन घटकों को हम पोषक तत्व कहते हैं। हमारे भोजन का मुख्य पोषक तत्व कार्बोहाइड्रेट। तो कच्ची सामग्रियों में क्या, कच्ची सामग्रियों में हमारे शरीर के लिए कुछ आवश्यक घटक होते हैं। किसके लिए? कच्ची सामग्री के लिए। तो कच्ची सामग्रियों में हमारे शरीर के लिए कुछ आवश्यक घटक होते हैं। इन घटकों को हम पोषक कहते हैं। जो हमारे भोजन का मुख्य पोषक क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट है। तो कच्ची सामग्रियों में क्या क्या होता है? तो कच्ची सामग्रियों में हमारे शरीर के लिए कुछ आवश्यक घटक होते हैं। अब इन घटकों को क्या, तो इन घटकों को हम पोषक कहते हैं। हमारे भोजन का मुख्य पोषक क्या है? कार्बोहाइड्रेट है। प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज लवण है। तो कच्ची सामग्रियों में हमारे शरीर के लिए क्या कुछ आवश्यक घटक होते हैं, इन घटकों को हम पोषक कहते हैं। हमारे भोजन का, हमारे भोजन में क्या मुख्य पोषक कौन? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज लवण है। हमारे भोजन में पाए जाने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट मंड और शर्करा के रूप में होता है। तो हमारे भोजन में पाया जाने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट किसमें? तो हमारे भोजन में पाया जाने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट मंड तथा शर्करा के रूप में होता है। तो हमारे भोजन में जो पाया जाने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट होता है वो किस रूप में होता है? मंड और शर्करा के रूप में होता है। यदि खाद्य पदार्थ की प्रोटीन टेस्ट के दौरान खाद्य पदार्थ में बैंगनी रंग का होना प्रोटीन की उपस्थिति को दर्शाता है। यदि कोई भी हम खाद्य पदार्थ कर रहे हैं, खाद्य पदार्थ खा रहे हैं, तो यदि खाद्य पदार्थ में प्रोटीन टेस्ट कैसे होता है? तो किसी भी खाद्य पदार्थ में प्रोटीन टेस्ट के दौरान खाद्य पदार्थ में बैंगनी रंग का होना ये बताता है कि उसमें प्रोटीन की उपस्थिति है। तो क्या इस खाद्य पदार्थ में प्रोटीन टेस्ट कैसे हुआ? तो प्रोटीन टेस्ट के दौरान यदि खाद्य पदार्थ में बैंगनी रंग का होना ये क्या बताता है कि इसमें प्रोटीन की उपस्थिति है। वसा एवं कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन को ऊर्जा देने वाला भोजन भी कहते हैं। तो किसको? वसा एवं कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन। कौन? वसा एवं कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन को क्या बोलते हैं? तो उसको ऊर्जा देने वाला भोजन भी कहते हैं। प्रोटीन की आवश्यकता शरीर की, प्रोटीन की आवश्यकता किस लिए होती है? तो प्रोटीन की आवश्यकता शरीर की वृद्धि के लिए, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है। प्रोटीन युक्त भोजन को प्रायः शरीर वर्धक भोजन भी कहते हैं। तो प्रोटीन की आवश्यकता शरीर की वृद्धि के लिए, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए होती है। और प्रोटीन जिसमें होता है तो प्रोटीन वाला जो भोजन होता है उस वो प्रायः शरीर वर्धक भोजन कहलाता है। क्या? शरीर वर्धक भोजन कहलाता है जिसमें प्रोटीन होती है। विटामिन कई प्रकार की होती हैं। क्या? विटामिन कई प्रकार की होती हैं, जिन्हें अलग अलग नामों से जाना जाता है। इनमें से कुछ को vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K के नाम से जाते हैं। तो विटामिन क्या होते हैं? विटामिनों के कई प्रकार होते हैं। विटामिनों के जब कई प्रकार होते हैं तो क्या क्या होते हैं? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K. इनके नाम जैसे अलग अलग है, उनके कार्य भी अलग अलग इन विटामिनों के होते हैं। हमारे शरीर को सभी प्रकार की विटामिनों को अल्प मात्रा में आवश्यकता होती है। क्या? हमारे शरीर को जो जितनी भी प्रकार की विटामिनें होती हैं तो सभी जो सभी विटामिनें होती हैं उनकी अल्प मात्रा हम हर हर विटामिन की अल्प मात्रा हमारे शरीर को आवश्यक होती है। विटामिन ए हमारी त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखता है। विटामिन ए क्या करता है? हमारी आंखों को और हमारी त्वचा को स्वस्थ रखता है। विटामिन सी क्या करता है? हमारे शरीर को रोगों से लड़ने में मदद करता है। विटामिन डी क्या करता है? हमारी अस्थियाँ, दांतों के लिए और कैल्शियम का उपयोग करने के लिए हमारे शरीर की सहायता करता है। तो विटामिन डी क्या करता है? हमारी हड्डियों को लिए, हमारे दांतों के लिए क्या कैल्शियम का कैल्शियम उपयोग करने के लिए हमारे शरीर की मदद करता है। हमारे शरीर को खनिज लवणों की भी आवश्यकता अल्प मात्रा में होती है। शरीर के उचित विकास और अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रत्येक खनिज लवण आवश्यक है। तो हमारे शरीर को क्या, तो हमारे शरीर को खनिज लवणों की आवश्यकता अल्प मात्रा में होती है। क्या हमारे शरीर, हमारा जो शरीर है तो उसमें जो खनिज लवणों की आवश्यकता कैसी अल्प मात्रा में होती है। विटामिनों के तरीके, प्रोटीन के तरीके खनिज लवणों की भी आवश्यकता हमारे शरीर को अल्प मात्रा में होती है। शरीर के उचित विकास और अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रत्येक खनिज लवण आवश्यक है। अधिकांश खाद्य पदार्थों में क्या, अधिकांश खाद्य पदार्थों में एक से अधिक पोषक तत्व होते हैं। तो अधिकांश पदार्थों में क्या एक से अधिक पोषक तत्व पाए जाते हैं। चावल में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा दूसरे पोषकों से अधिक होती है। चावल में क्या, तो चावल में जो कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है वो किसी अन्य प्रकार के जो पदार्थ हैं उनसे ज़्यादा होती है। तो चावल में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा क्या दूसरे पोषक तत्वों से ज़्यादा होती है, दूसरे पोषकों से अधिक होती है। इस आधार पर हम यह कह सकते हैं कि चावल कार्बोहाइड्रेट समृद्ध भोजन है। तो चावल में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा दूसरे पोषक तत्वों से ज़्यादा है, इस कारण हम क्या कह सकते हैं कि चावल कार्बोहाइड्रेट का समृद्ध भोजन है। पोषकों के अलावा क्या, पोषकों के अलावा हमारे शरीर को आहारी रेशों और जल की भी आवश्यकता होती है। विटामिन, पोषक, खनिज लवण, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, इन सब के अलावा भी हमारे शरीर को आहारी रेशे और जल की भी आवश्यकता होती है। आहारी रेशे रुक्षांश के नाम से जाने जाते हैं। क्या आहारी रेशे किस नाम से जाने जाते हैं? तो आहारी रेशे रुक्षांश के नाम से जाने जाते हैं। हमारे खाने में रुक्षांश की पूर्ति मुख्यतः पादप उत्पादों से होती है। तो आहारी रेशे मुख्यतः आहारी रेशे किसके नाम से जाने जाते हैं? तो आहारी रेशे रुक्षांश के नाम से जाने जाते हैं। हमारे खाने में रुक्षांश की पूर्ति कैसे होती है? तो हमारे शरीर को, हमारे शरीर में रुक्षांश की पूर्ति मुख्यतः पादप उत्पादों से होती है। किससे? पादप उत्पादों से। तो रुक्षांश के मुख्य स्रोत क्या है? तो रुक्षांश के मुख्य स्रोत साबुन, खा, साबुत खाद्यान्न, दाल, आलू, ताजे फल, सब्जियां हैं। तो क्या है, पोषकों के अलावा हमारे शरीर को आहारी रेशे और जल की आवश्यकता होती है। आहारी रेशे रुक्षांश के नाम से भी जाने जाते हैं। तो आहारी रेशे किसके? रुक्षांश के नाम से जाने जाते हैं। हमारे खाने में रुक्षांश की पूर्ण मुख्यतः पादप उत्पादों से होती है। तो आहारी रेशे रुक्षांश किसके नाम से जाने जाते हैं? तो आहारी रेशे रुक्षांश के नाम से जाने जाते हैं। हमारे खाने में रुक्षांश की पूर्ति मुख्यतः पादप उत्पादों से होती है। रुक्षांश के मुख्य स्रोत क्या है? तो रुक्षांश के मुख्य स्रोत खाद्यान्न, दाल, आलू, ताजे फल और सब्जियां हैं। रुक्षांश हमारे शरीर को कोई पोषक प्रदान नहीं करता, फिर भी यह हमारे भोजन को आवश्यक अवयव है। इसका आयतन बढ़ा देते हैं। क्या? तो रुक्षांश क्या है? तो रुक्षांश हमारे शरीर का कोई पोषक प्रदान नहीं करता। रुक्षांश जो होता है वो हमारे शरीर के लिए क्या है, कोई भी पोषक तत्व प्रदान नहीं करता। फिर भी क्या है, फिर भी ये भोजन का आवश्यक अवयव है कि मतलब कोई भी आवश्यक पोषक तत्व भी प्रदान नहीं कर रहा है, फिर भी हमारे भोजन का आवश्यक अवयव है। क्या है, ये क्या करता है, यह आयतन बढ़ा देता है। रुक्षांश बिना पचे भोजन को बाहर निकालने में हमारे शरीर की सहायता कर, जो भी हमारा शरीर खाना पचा नहीं पाता, जो हमारे शरीर में जो भी खाना खाते हैं, जो खाने में जो कोई चीज़ जो हमारे शरीर में पच नहीं पाती, तो वो क्या करता है, उस बिना पचे हुए भोजन को हमारे शरीर से निकालने में मदद करता है। इसलिए क्या है, रुक्षांश हमारे शरीर को कोई भी कोई भी पोषक तत्व प्रदान नहीं करता, फिर भी हमारे शरीर के लिए क्या है, सबसे आवश्यक तत्व है, बहुत आवश्यक तत्व है। क्यों आवश्यक तत्व है? क्योंकि ये बिना पचे भोजन को हमारे शरीर से निकालने में मदद करता है। जल भोजन की उपस्थिति में क्या, जल भोजन में उपस्थित पोषकों को अवशोषित करने में हमारे शरीर की सहायता करता है। जल क्या करता है, तो जल क्या करता है, जो भोजन हम जो खा रहे हैं उस भोजन में जितने भी प्रोटीन है, वसा है, विटामिन है, कार्बोहाइड्रेट है, खनिज तत्व है, उनको सबको क्या करता है, उसको सारे को अवशोषित करने में हमारे शरीर की मदद करता है। और ये साथ में अवशिष्ट पदार्थ जल मल मूत्र और मल मूत्र और पसीने की सहायता से हमारे अवशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। कौन? जल। तो क्वेश्चन क्या है, हमारे भोजन का मुख्य पोषक तत्वों के नाम लिखिए। हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्वों के नाम लिखिए। तो हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्व कौन कौन से हैं? कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, प्रोटीन और खनिज। तो हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्व कौन कौन से हुए? तो हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्व हुए कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, प्रोटीन और खनिज इत्यादि। क्या हुए? हमारे भोजन के मुख्य आवश्यक मुख्य मुख्य पोषक तत्व हुए। तो क्या नाम लिखना है? निम्नलिखित में नाम लिखिए। पोषक जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं, पोषक जो हमारे शरीर की वृद्धि और अनुरक्षण के लिए आवश्यक होते हैं, पोषक जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं, पोषक जो हमारे शरीर की वृद्धि और अनुरक्षण के लिए आवश्यक है, वह विटामिन जो हमारी अच्छी दृष्टि के लिए आवश्यक है, वह खनिज जो अस्थियों के लिए आवश्यक है। तो क्या है, पोषक जो मुख्य रूप से हमारे शरीर के लिए के लिए ऊर्जा देते हैं कौन होते हैं? कार्बोहाइड्रेट और वसा। क्या? कार्बोहाइड्रेट और वसा क्या है? वे क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट और वसा वह पोषक होते हैं जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं। तो पोषक जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं उनको क्या बोलते हैं? कार्बोहाइड्रेट और वसा। पोषक जो हमारे शरीर की वृद्धि और अनुरक्षण के लिए आवश्यक है तो वो क्या होते हैं? वो होते हैं प्रोटीन। क्या? प्रोटीन। वह विटामिन जो हमारी अच्छी दृष्टि के लिए आवश्यक है तो विटामिन ए। कौन? Vitamin A. वह खनिज जो अस्थियों के लिए आवश्यक है कौन? वह खनिज जो हमारी हड्डियों के लिए, हमारे अस्थियों के लिए आवश्यक है कौन होता है? कैल्शियम। क्या? कैल्शियम हमारे खनिज में, तो हमारे खनिज क्या होता है? तो वह खनिज क्या है? तो वह खनिज का नाम है कैल्शियम, जो अस्थियों के लिए आवश्यक होता है।
दो ऐसे खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए जिससे निम्न पोषक प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हो। तो दो ऐसे खाद्य पदार्थों के नाम लिखने हैं। कौन? दो ऐसे खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए जिसमें पोषक प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हो। किस क्या है? वसा, मंड, आहारी रेशे और प्रोटीन। तो वसा किसमें? घी और दूध में होता है। तो दो ऐसे खाद्य पदार्थों का नाम लिखना है जिसमें पोषक प्रचुर मात्रा में। वसा सबसे ज़्यादा किसमें होती है? तो वसा सबसे ज़्यादा घी और दूध में होती है। तो मंड किसमें सबसे ज़्यादा होती है? मंड चावल और आलू में सबसे ज़्यादा मंड होती है। आहारी रेशे किसमें? तो सब्जी और फलों में आहारी रेशे होते हैं। तो वसा सबसे ज़्यादा किसमें? घी और दूध में। मंड किसमें? चावल और आलू में। आहारी रेशे किसमें? सब्जी और फल में। प्रोटीन में क्या? तो प्रोटीन पनीर और राजमा। प्रोटीन सबसे ज़्यादा किसमें होती है? प्रोटीन होती है पनीर और राजमा में सबसे ज़्यादा होती है। अब क्या है? इनमें से सही अंकित की, सही कौन सा कोई है कि गलत है, इसमें क्या है अंकित करना है। तो केवल चावल खाने से हम अपने शरीर के पोषक आवश्यकों को पूरा कर सकते। क्या केवल चावल खा लेने, हमारा शरीर अगर केवल चावल खा ले तो चावल खाने भर से क्या हमारे शरीर की पोषक आवश्यकताएं पूरी हो सकती हैं? तो ये नहीं है, क्योंकि हमारे शरीर को हर चीज़ की आवश्यकता थोड़ी थोड़ी होती है। हर विटामिन की थोड़ी थोड़ी आवश्यकता, हर प्रोटीन की आवश्यकता, खनिज लवणों की आवश्यकता, जल की आवश्यकता, आहारी रेशे की आवश्यकता होती है। तो केवल चावल खाने से हमारे शरीर को पोषक मिल सकते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं। संतुलित आहार खाकर अब अभाव वजन रोगों की रोकथाम की जा सकती है। क्या संतुलित आहार खाने से जो भी रोग हैं तो उन रोगों की रोकथाम की जा की जा सकती है। तो संतुलित आहार करने से बिल्कुल रोगों की रोकथाम की जा सकती है। शरीर के लिए संतुलित आहार में नाना प्रकार के खाद्य पदार्थ होने चाहिए। क्या संतुलित आहार खाने में, क्या संतुलित आहार खाने में जो भी हमारा शरीर संतुलित आहार करता है तो उसमें नाना प्रकार के मतलब विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ होने चाहिए। तो बिल्कुल होना चाहिए। क्या किसी खाद्य पदार्थ में प्रोटीन है, किसी खाद्य पदार्थ में विटामिन है, किसी खाद्य पदार्थ में वसा है, किसी में कार्बोहाइड्रेट, किसी में खनिज तत्व है। तो जब हम विभिन्न प्रकार के भोजन खाएंगे तो हर भोजन से किसी से हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त हो गई, किसी से विटामिन प्राप्त हो गई, किसी से प्रोटीन प्राप्त हो गई, किसी से कैल्शियम प्राप्त हो गई, किसी से वसा प्राप्त हो गई, किसी से कार्बोहाइड्रेट प्राप्त हो गया। तो क्या शरीर के लिए, शरीर को शरीर के लिए संतुलित आहार में क्या हमें विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ होने चाहिए? तो बिल्कुल होने चाहिए। शरीर के सभी पोषक तत्व, क्या शरीर को सभी पोषक तत्व उपलब्ध कराने के लिए केवल मांस पर्याप्त है? तो बिल्कुल भी नहीं है। शरीर को कोई भी कोई भी चीज़ हो, हमारे शरीर को पोषक तत्व प्राप्त करने केवल एक चीज़ ही इम्पॉर्टेंट नहीं है, उस सब के लिए विभिन्न प्रकार के भोजन होना चाहिए, जिससे कि हमें हर भोजन से, किसी भोजन से कुछ, किसी भोजन से हमें कुछ मिले, किसी भोजन से हमें विटामिन मिले, किसी भोजन से हमें प्रोटीन मिले, किसी भोजन से हमें कार्बोहाइड्रेट मिले, किसी किसी से कार्बोहाइड्रेट मिले, किसी से वसा मिले, किसी से खनिज तत्व मिले। तो शरीर के लिए पोषक तत्व क्या विभिन्न प्रकार के भोजन होने चाहिए, जिससे हमें विभिन्न प्रकार के शरीर के लिए पोषक तत्व मिल सकें।
रिक्त स्थान भरना क्या विटामिन डी के अभाव से होता है। तो विटामिन डी के अभाव से क्या होता है? रिकेट होता है। क्या? रिकेट होता है। तो विटामिन डी के अभाव से क्या होता है? रिकेट होता है, मतलब हड्डियां हमारे शरीर की कमजोर हो जाती हैं, अस्थियां हमारे शरीर की कमजोर हो जाती हैं, तो ये क्या होता है? रिकेट। तो विटामिन डी के अभाव से क्या होता है? रिकेट होता है। की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। तो किस विटामिन की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है? तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। विटामिन सी के अभाव से क्या होता है? तो विटामिन सी के अभाव से स्कर्वी नामक रोग होता है। ये क्या होता है? एक त्वचा की बीमारी होती है। तो विटामिन सी क्या करता है? हमारे शरीर को रोगों से लड़ने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। विटामिन सी क्या करती है? रोगों के लिए, हमारे शरीर के लिए रोगों से प्रतिरक्षा का काम करती है। तो विटामिन सी के अभाव से क्या स्कर्वी मतलब त्वचा, त्वचा की बीमारी हो जाती है, स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। हमारे भोजन में अभाव से रतौंधी होता है। तो किस विटामिन से? विटामिन ए के अभाव से हमारे शरीर में क्या रतौंधी हो जाती है। तो विटामिन डी के अभाव से क्या हुआ? रिकेट नामक रोग हुआ। विटामिन बी की कमी से क्या हुआ? बेरी बेरी नामक रोग हुआ। विटामिन सी से क्या हुआ? स्कर्वी नामक रोग हुआ। और विटामिन ए की कमी से हमारे हमारे रतौंधी नामक रोग हुआ। पोषक तत्व क्या है? क्या पोषक तत्व किसे कहते हैं? पोषक तत्व क्या है? तो वे तत्व जो हमें वृद्धि और कार्य करने के लिए ऊर्जा देते हैं वे क्या हैं? पोषक तत्व कहलाते हैं। पोषक तत्व किसे कहते हैं? तो पोषक तत्व उनको कहते हैं जो हमें हमारे शरीर की वृद्धि करने के लिए, हमारे शरीर को कार्य करने के लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं, वो सारे पोषक तत्व कहलाते हैं। तो पोषक तत्व क्या है? जो शरीर की वृद्धि के लिए और शरीर को कार्य करने के लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं वे पोषक तत्व कहलाते हैं। पोषक तत्व किसे कहते हैं? तो पोषक तत्व में क्या है? प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, वसा है, विटामिन है, खनिज लवण, ये सारे क्या है? पोषक तत्व कहलाते हैं। विटामिन का कार्य क्या होता है? तो विटामिन हमें रोगों से बचाती है और हमारे शरीर की रक्षा करती है। तो विटामिन का कार्य क्या होता है? विटामिन कार्य होता है हमारे शरीर में रोगों से लड़ने के लिए हमें प्रतिरक्षा प्रदान करना। तो विटामिन ई क्या करता है? हमें रोगों से बचाता है और हमारे शरीर की रक्षा करता है। प्रोटीन का क्या कार्य है? प्रोटीन का कार्य लिखो। तो प्रोटीन का कार्य क्या है? तो प्रोटीन शरीर की वृद्धि करने में मदद करता है और घायल ऊतकों की मरम्मत का कार्य करता है। तो प्रोटीन का क्या कार्य है? तो प्रोटीन का कार्य है प्रोटीन शरीर की वृद्धि करने में मदद करता है। प्रोटीन क्या करता है? शरीर की वृद्धि करने के लिए मदद करता है और घायल ऊतकों के मरम्मत का भी कार्य करता है। वसा और कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य क्या है? वसा और कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य क्या है? तो वसा और कार्बोहाइड्रेट हमें ऊर्जा देते हैं। तो विटामिन का कार्य क्या है? विटामिन हमें रोगों से बचाता है और हमारे शरीर की रक्षा करता है। प्रोटीन का कार्य क्या है? तो प्रोटीन हमारे शरीर की वृद्धि करने में मदद करता है और जितने भी घायल ऊतक हैं उसको मरम्मत का कार्य करता है। वसा और कार्बोहाइड्रेट का मुख्य कार्य क्या है? तो वसा और कार्बोहाइड्रेट का मुख्य कार्य है कि वो हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। प्रोटीन के स्रोत क्या है? तो प्रोटीन के मुख्य पांच, प्रोटीन के पांच मुख्य स्रोत क्या है? तो दाल है, दूध है, अंडा, मछली और सोयाबीन क्या है? ये प्रोटीन में प्रोटीन के स्रोत हैं।
विटामिन कितने प्रकार की होती है? विटामिन दो प्रकार की होती है। क्या विटामिन कितने प्रकार की होती है? तो विटामिन दो प्रकार की होती है। विटा पहली कौन? जल में जो घुलनशील होती है, एक वसा में घुलनशील होती है। तो विटामिन कितने प्रकार की होती है? विटामिन दो प्रकार की होती है, जल में घुलनशील और वसा में घुलनशील। क्या? तो प्रोटीन विटामिन कितने प्रकार की? दो, जो जल में घुल जाती है, जो वसा में घुल जाती है। तो जल में घुलने वाली कौन है? विटामिन बी, विटामिन सी और विटामिन डी। ये क्या है? Vitamin B, B C D, B C D क्या है? जल में घुलनशील। ए ई के, ए ई के क्या है? तो वसा में घुलनशील। तो विटामिन जल में घुलनशील बी सी डी, और उसके बाद ए ई और के क्या है? वसा में घुलनशील। रुक्षांश किसे कहते हैं? रुक्षांश किसे कहते हैं? फलों और सब्जियों के छिलकों में। क्या फल और सब्जियां जो होती हैं, फलों और सब्जियों के जो छिलके होते हैं उसमें एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जिसे हम रुक्षांश कहते हैं। तो रुक्षांश किसे कहते हैं? फलों और सब्जियों के छिलकों में एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जिसे हम रुक्षांश कहते हैं। तो रुक्षांश किसे कहा गया? फलों और सब्जियों के छिलके, फल और सब्जियों के छिलकों में क्या एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है, जिसे हम रुक्षांश कहते हैं। भोजन का कार्य क्या है? क्या भोजन का कार्य क्या है? तो भोजन हमें पोषक तत्व प्रदान करते हैं, जिससे हमें ऊर्जा और शरीर को ताकत मिलती है, जो हमारे शरीर की वृद्धि और विभिन्न रोगों से बचाते हैं। तो भोजन का कार्य क्या है? तो भोजन हमें पोषक तत्व प्रदान करते हैं और हमें जब भोजन हमें क्या पोषक तत्व प्रदान किया और हमारे शरीर को ऊर्जा और ताकत प्रदान करते हैं। हमारे शरीर में और जब भोजन क्या करता है, तो भोजन हमारे शरीर की वृद्धि के लिए भी आवश्यक होता है और, और विभिन्न जो हमारे शरीर में जो विभिन्न रोगों से लड़ने के लिए भी हमारे शरीर में मदद करता है। हमें संतुलित आहार की आवश्यकता क्यों होती है? क्या हमें हमारे शरीर को संतुलित आहार करने की आवश्यकता क्यों होती है? तो हमारे शरीर को संतुलित आहार की आवश्यकता क्यों हुई? इसलिए होती है हमारे शरीर को, क्योंकि संतुलित आहार हमें संतुलित मात्रा में ऊर्जा प्रदान करता है, ताकत प्रदान करता है, हमारे शरीर की वृद्धि करने में भी मदद करता है और विभिन्न रोगों से बचाता है, हमारे शरीर को चुस्त और तंदुरुस्त रखता है। तो हमारे शरीर को संतुलित आहार करने की आवश्यकता क्यों होती है? तो हमारे शरीर को संतुलित आहार भोजन करने के लिए इसलिए आवश्यकता होती है क्योंकि संतुलित आहार करने से हमारे शरीर के लिए जो ऊर्जा आवश्यक होती है, हमारे शरीर के लिए जो हमारे शरीर को ऊर्जा और ताकत हमारे शरीर की प्रदान करते हैं। तो संतुलित आहार करने से क्या हुआ कि संतुलित आहार करने से हमारे शरीर को अगर विटामिन की ज़रूरत है तो विटामिन मिल गई, कुछ कुछ उससे कार्बोहाइड्रेट मिल गया, कुछ उससे प्रोटीन मिल गए, कुछ उससे खनिज तत्व मिल गए, कुछ उससे जितनी भी आवश्यक चीज़ें हुई वो हमारे असंतुलित आहार भोजन करने से मिल गई। इससे क्या हुआ, इससे हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान हुई, हमारे शरीर को ताकत मिली और हमारे शरीर को वृद्धि करने में मदद मिली और जितने भी रोगों से लड़ने में भी हमारे शरीर को मदद मिली। तुम अपने भोजन में क्या आप अपने भोजन में उपस्थित मांड मतलब स्टार्च की जांच कैसे करेंगे? आप अपने भोजन में उपस्थित आप अपने भोजन में उपस्थित मांड स्टार्च की जांच कैसे करेंगे? आप क्या अपने आप कैसे पता लगाएंगे कि हमारे भोजन में मांड मतलब स्टार्च का है कि नहीं है? तो आप कैसे जांच करेंगे कि हमारा जो भोजन कर रहे हैं उसमें स्टार्च है कि नहीं है? तो हम भोजन के कुछ नमूना या कच्ची सामग्री लेते हैं, इसमें दो तीन बूंदें आयोडीन विलयन में डालते हैं। यदि इसमें काला नीला हो जाता तो यह दर्शाता है इसमें मांड या स्टार्च उपस्थित है। तो क्या आप कैसे जांच करेंगे कि हमारे जो भोजन कर रहे हैं उसमें स्टार्च है कि नहीं है? तो कैसे करेंगे? हम भोजन के हम भोजन जो कर रहे हैं उसका कुछ नमूना लेंगे। क्या हम जो भोजन कर रहे हैं उसका नमूना लेंगे और उसमें दो तीन बूंदें आयोडीन विलयन की डाल, उसमें क्या करेंगे, दो तीन बूंदें आयोडीन विलयन की डाल देंगे। जिससे क्या होगा, यदि उसमें यदि इससे क्या यदि इससे रंग काला नीला हो जाता तो क्या पता चल जाएगा, इससे पता चल जाएगा जो हम भोजन कर रहे हैं उसमें स्टार्च उपस्थित है। तो कैसे पता चलेगा कि हमारे भोजन में स्टार्च है? तो हम वो जो भोजन करेंगे उसका उस भोजन की कुछ मात्रा ले लेंगे, उस कुछ मात्रा में क्या करेंगे, आयोडीन की आयोडीन विलयन की क्या दो तीन बूंदें डालेंगे। अगर दो तीन बूंदें डालने के बाद उसका रंग क्या काला या काला नीला हो जाता तो इससे पता चल जाएगा जो हम भोजन कर रहे हैं उसमें स्टार्च उपस्थित है। विटामिन कितने प्रकार की होती है? तो vitamin A B C D E K. तो विटामिन कितने प्रकार की? A B C D E K. ये क्या है? विटामिनें होती हैं। जो बी सी डी होती है वो जल में घुलनशील होती है और ए ई के क्या वसा में घुलनशील होती है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्या होता है? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्या होता है? तो विटामिनों के समूह को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। विटामिन बी क्या है? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्या है? तो विटामिनों के समूह को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। कौन सी विटामिन हमारे शरीर में सूर्य के प्रकाश में बनता है? कौन सी वैसी विटामिन है तो जो हमारे शरीर में सूर्य के प्रकाश से बनता है? तो वो है विटामिन डी। रुक्षांश या रेशेदार भोजन क्या होता है? रुक्षांश या रेशेदार भोजन क्या होता है? तो रुक्षांश एक भोज्य रेशा जो हमारे शरीर को मुख्यतः पादप उत्पादों से प्राप्त होता है। रुक्षांश या रेशेदार भोजन क्या होता है? तो रुक्षांश एक भोज्य रेशा है जो हमारे शरीर में मुख्यतः पादप उत्पादों से प्राप्त होता है। जो क्या करता है? तो हमारे शरीर में जो भी खाना पच नहीं पाता वो उसको बाहर निकालने में ये मदद करता है। रुक्षांश के मुख्य पांच स्रोत क्या हैं? रुक्षांश के मुख्य पांच स्रोत क्या हैं? तो अनाज, दाल, आलू, ताज़ा फल, सब्जियां रुक्षांश के मुख्य स्रोत हैं। हमारे भोजन में रुक्षांश लेने के क्या फायदे हैं? हमारे शरीर को हमारे भोजन में रुक्षांश लेने के क्या फ़ायदे हैं? हमारे जो भी हम भोजन कर रहे हैं तो उस भोजन के साथ रुक्षांश लेने के क्या फ़ायदे हैं हमारे शरीर को? तो हमारे भोजन में रुक्षांश लेने के निम्न फ़ायदे हैं। ये हमारे भोजन को आवश्यक घटक, ये क्या है? ये हमारे भोजन का आवश्यक घटक है। ये हमारे शरीर को अपचयित मतलब बिना पचे हुए भोजन को बाहर निकालने में मदद करता है और कब्ज हटाने में भी मदद करता है। कौन? रुक्षांश। तो ये किससे प्राप्त होते हैं? तो रुक्षांश हमें दाल से, आलू से, ताज़ा फल और सब्जियों से प्राप्त होते हैं। और मुख्यतः ये फल और सब्जियों के छिलकों में पाया जाता है। ये क्या करता है? हमारे शरीर को आवश्यक घटक है और हमारे बिना पचे हुए भोजन को शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है।
हमारे शरीर को जल की आवश्यकता क्यों होती है? हमारे शरीर को जल की आवश्यकता क्यों होती है? तो हमारे शरीर को जल की आवश्यकता इसलिए होती है, हमारे शरीर को जल की आवश्यकता क्यों हुई? तो हमारे शरीर को जल की आवश्यकता इसलिए होती है कि जल भोजन से क्या, जल भोजन से पोषक तत्वों को अवशोषण करने में हमारे शरीर की मदद करता है। तो हमारे शरीर को जल की आवश्यकता क्यों हुई? तो हमारे शरीर को जल की आवश्यकता इसलिए होती है कि जल भोजन से क्या, जो भी हम भोजन कर रहे हैं, तो जो भी हम भोजन कर रहे हैं तो भोजन में कोई उसमें वसा भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है, प्रोटीन भी है, विटामिन भी है, हर चीज़ है। तो उसको क्या करता है? तो उसको अवशोषण करने में हमारे शरीर की मदद करता है। जो भी भोजन में जितनी भी जो भी चीज़ें पाई गई, विटामिन हो, vitamin B, vitamin A, B, C, D, या कोई भी भोजन में चाहे विटामिन हो, प्रोटीन हो, जो सबको क्या करता है, उसको अवशोषण करने में हमारे शरीर की मदद करता है। यह हमारे शरीर में दूषित पदार्थ जैसे पेशाब और पसीना से बाहर निकलने में भी मदद करता है। तो ये हमारे शरीर से क्या, तो ये हमारे शरीर से दूषित पदार्थ, तो हमारे शरीर का दूषित पदार्थ क्या हुआ? मल मूत्र, मतलब मूत्र और पसीना। ये क्या करता है? इसको हमारे शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। और क्या करता है? विटामिनों को, प्रोटीन को, वसा, कार्बोहाइड्रेट को अवशोषित करने में हमारे शरीर की मदद करता है। और साथ में जो अवशोष, जो भी दूषित पदार्थ हैं, मूत्र और पसीना, उसको बाहर निकालने में हमारे शरीर की मदद करता है। संतुलित आहार किसे कहते हैं? संतुलित आहार किसे कहते हैं? वह आहार जिसमें सभी आवश्यक भोजन पोषक तत्व, रुचांश और जल उचित मात्रा में हो, संतुलित आहार कहलाता है। तो संतुलित आहार किसे कहते हैं? तो संतुलित आहार उसे कहते हैं वह आहार जिसमें आवश्यक पोषक तत्वों, रुचांश और, और जल उचित मात्रा में हो, तो उसको संतुलित आहार कहते हैं। संतुलित आहार में क्या हो? आवश्यक पोषक तत्व भी हो और रुचांश भी हो और उचित मात्रा में जल हो, वो क्या है? वो संतुलित आहार कहलाता है। अभावजनित, क्या? अभावजनित, अभावजनित रोग किसे कहते हैं? अभावजनित रोग किसे कहते हैं? तो अभावजनित रोग किसे कहा गया? तो वे रोग जो लंबे समय से, लंबे समय से पोषक तत्वों की कमी के कारण होते हैं, उनको अभावजनित रोग कहलाते हैं, जैसे स्कर्वी, बेरी बेरी, रतौंधी आदि। तो अभावजनित रोग किसे कहते हैं? तो अभावजनित रोग उसे कहते हैं जो रोग जो लंबे समय तक पोषक तत्वों की कमी के कारण होते हैं, उन्हें अभावजनित रोग कहते हैं। तो अभावजनित रोग क्या हुए? जो पोषक तत्वों की कमी के कारण जो लंबे समय तक जब हमारे शरीर को पोषक तत्वों की कमी रहती है, जब लंबे समय तक पोषक तत्वों की कमी हो तो उससे क्या होता है? उससे हमारे शरीर में अभावजनित रोग हो जाते हैं। अभावजनित रोग किसे कहते हैं? स्कर्वी है, विटामिन सी की कमी से, बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से, रतौंधी विटामिन ए की कमी से। तो वे रोग जो लंबे समय तक पोषक तत्वों की कमी से हों वह अभावजनित रोग कहलाते हैं। हमारे शरीर में क्या, हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से पाया जाता है। हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट मुख्यतः किस रूप में पाया जाता है? तो स्टार्च और शुगर के रूप में। तो हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट मुख्यतः स्टार्च और शुगर के रूप में पाया जाता है। दो पोषक तत्वों के नाम बताइए जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, वसा और कार्बोहाइड्रेट। तो हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट मुख्यतः किस रूप में पाया जाता है? स्टार्च और शुगर के रूप में। और वो दो पोषक तत्वों के नाम क्या है जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं? वसा और कार्बोहाइड्रेट।
वसा और कार्बोहाइड्रेट में से कौन सा पोषक तत्व हमें अधिक ऊर्जा देता है? तो वसा। तो हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट मुख्यतः किस रूप में? स्टार्च और शुगर में। कौन से पोषक तत्व हैं जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं? वसा और कार्बोहाइड्रेट। वसा और कार्बोहाइड्रेट में कौन सा, वसा और कार्बोहाइड्रेट में अगर तुलना की जाए तो कौन सा पोषक तत्व हमें अधिक ऊर्जा देता है, वसा या कार्बोहाइड्रेट? तो कौन? वसा ज़्यादा ऊर्जा देता है वसा और कार्बोहाइड्रेट में। किस पोषक तत्व से भरपूर भोजन की शरीर निर्माण वाला भोजन कहा जाता है? किस पोषक तत्व से भरपूर भोजन को शरीर निर्माण वाला भोजन कहा जाता है? तो प्रोटीन युक्त भोजन को। तो किस पोषक तत्व से भरपूर भोजन को शरीर निर्माण वाला भोजन कहा जाता है? तो प्रोटीन युक्त भोजन को, प्रोटीन युक्त, प्रोटीन युक्त भोजन को शरीर निर्माण वाला भोजन कहा जाता है। विटा, कौन सा विटामिन, कौन, कौन सा विटामिन भोजन पकाते समय आसानी से नष्ट हो जाता है? तो विटामिन सी। कौन सा विटा, ऐसी कौन सी विटामिन है जो भोजन पकाते समय, जब भोजन को पकाते हैं तो भोजन पकाते समय विटामिन आसानी से नष्ट हो जाती है? कौन होती है? Vitamin C. मोटापा क्या है? मोटापा क्या है? वसा से भरपूर भोजन से चर्बी से थुलथुले शारीरिक स्थिति का कारण बनता है। इस स्थिति को मोटापा कहते हैं। तो मोटापा क्या है? तब हम जब वसा या कार्बोहाइड्रेट लेते हैं तो वसा से भरपूर भोजन, क्या? वसा से भरपूर भोजन चर्बी से थुलथुले शारीरिक स्थिति का कारण बनता है। इस स्थिति को मोटापा कहते हैं। तो मोटापा किसे कहते हैं? वसा से भरपूर भोजन चर्बी से थुलथुले शारीरिक स्थिति का कारण होता है। इस स्थिति को मोटापा कहते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।